Very good evening dear students, welcome to Adda247. This is your mentor Saurav Singh. I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं और आप सभी की प्रिपरेशन अच्छी चल रही है। फाउंडेशन बैच में वक्त हो चुका है coding and decoding का। हमने अभी तक फिलहाल तीन चैप्टर समाप्त कर लिए हैं यहाँ पर डिस्कशन में। अब बारी है coding decoding के बेसिक कॉन्सेप्ट और कुछ सवालों के जवाब ढूंढने का। सबसे पहले हम बेसिक कॉन्सेप्ट पर चर्चा करेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे आराम से, क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट जब तक बढ़िया नहीं होगा तब तक आप सवालों को अच्छे से सॉल्व नहीं कर पाएंगे और साथ ही साथ उस समय सीमा के अंदर सॉल्व नहीं कर पाएंगे। अमूमन ये बच्चा भूल जाता है कि हमें बेसिक कॉन्सेप्ट पर सबसे अधिक प्रहार करने की आवश्यकता होती है। उस प्रहार के आधार पर हम अगली बार जब सवाल सॉल्व करने जाते हैं तो हम उतना ही कंफर्टेबल फील करते हैं और फिर हम सवाल को कंफर्टेबली सॉल्व कर पाते हैं। एक्यूरेसी भी होता है और स्पीड भी होता है। जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं उन सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और लगातार बने रहिएगा, because लगातार बने रहने से ही कुछ होता है। ऐसे इक्का दुक्का उछल कूद से कुछ होने वाला नहीं है। अगर एप्लीकेशन नहीं है आपके पास तो प्लीज़ एप्लीकेशन को ज़रूर इंस्टॉल कर लीजिएगा और एंड्रॉयड आईओएस दोनों पे ही अवेलेबल है। इन सुविधाओं का लाभ उठाइए, पढ़ते रहिए, लिख बढ़ते रहिए, लिखते रहिए। तो करते रहना पड़ेगा, आपको इन्वॉल्व रखना पड़ेगा खुद को पढ़ाई में, तब जाके कुछ हो पाता है, अदरवाइज तो कुछ नहीं होने वाला है। आज ही IBPS ने अपना कैलेंडर जारी किया है 2023 के लिए। मतलब 2023 में कह सकते हैं इन तमाम परीक्षाओं के लिए, जैसे कि RRB PO, RRB clerk, IBPS PO, IBPS clerk, scale two, RRB scale three, RRB SO exams, इन तमाम एग्जाम्स के डेट बिल्कुल क्लियर है। किस दिन किस महीने में एग्जामिनेशन है ये तय है अभी से, प्रीलिम्स का भी और मेंस का भी। मतलब अभी भी जो स्टूडेंट नहीं जाएगा वो एग्जाम के जब एक्चुअल फॉर्म भरने वाला नोटिफिकेशन आएगा तब बच्चा जाग के बोलेगा सर अब ये बताइए वो कौन सा रॉकेट साइंस लगाया जाए कि एग्जाम निकल जाए। तो वहां पर कोई रॉकेट साइंस या कोई चूरन, कोई शॉर्टकट नहीं है। आज जो कैलेंडर आया है वो कैलेंडर नहीं है, वो एक्चुअली में नोटिफिकेशन है। और मैं बिल्कुल चाहूंगा कि स्टूडेंट्स उस नोटिफिकेशन को नोटिफिकेशन ना मान के उसे, सॉरी, उन्हें कैलेंडर ना मान के नोटिफिकेशन उसे ट्रीट करें। आ ही चुका है ऑफकोर्स, वो फॉर्म भरने वाला सिचुएशन जो है बस वो तो चलता रहेगा, वो तो एक एक करके आता जाएगा और चलता रहेगा। लेकिन ये शब्द आपके लिए बहुत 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 कारगर है। कहा गया कि a winner is a dreamer who never gives up. वही तो होता है, मतलब जो जीतने वाले विजेता जो होते हैं वो देखो सपने तो सब देख रहे हैं, लेकिन इन सपने देखने वालों में अधिकांश लोग वो होते हैं सपना देखा और कुछ दिन देखा और कुछ दिन काम किया फिर छोड़ दिया। लेकिन जो ऐसा ड्रीमर, ऐसा सपना देखने वाला इंसान जो गिव अप ना करे वही विजेता होता है। बस ये ध्यान रखिएगा हमेशा।
अगर आप उन लोगों में से आते हैं जिनके पास सिर्फ सपने देखने का नहीं, उस पर काम करने का भी, अपने विफलताओं से, असफलताओं से हार कर गिव अप करने वाला क्षमता नहीं, उससे सीख कर आगे बढ़ने का क्षमता रखते हैं, तो ऑफकोर्स आप एक विजेता होंगे, चाहे वो कोई परीक्षा हो या नॉर्मल लाइफ हो या कोई बिजनेस हो या कुछ भी कर रहे हो आप। स्ट्रेटेजी बहुत क्लियर होना चाहिए, आप बाकी लोगों से बेहतरीन होने चाहिए, अपने जो कर रहे हैं आप उससे सीख लेनी चाहिए। कुछ गलतियां हो रही हैं, कुछ विफलताएं हाथ लग रही हैं, उसे सीखना पड़ेगा आपको, तब जाके हम आगे बढ़ पाते हैं। सो इन बातों का ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। ओके, शुरू किया जाए। एक बच्चे का सवाल है, सर विदाउट बुक किट वाला बैंक महापैक लेने से सारे कोर्स मिलेंगे? बिल्कुल मिलेंगे, बस बुक्स नहीं मिलेंगे, बिकॉज वहां लिखा रहेगा विदाउट बुक किट। मतलब जो विदाउट बुक किट वाला है, जो प्लेन बैंक महापैक है, इसमें सारे बैचेज होंगे, बस बुक किट नहीं होगा, बस ये ध्यान रखिएगा। That's all. शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है CODING-DECODING. तो सबसे पहले समझते हैं CODING-DECODING. इससे पहले हम एक और काम कर लेते हैं, यहाँ पे एक हल्का सा ब्लैंक स्पेस रखते हैं पहले तो, ठीक है। चलिए देखो, हमारा जो टॉपिक फिलहाल है जिस पे हम चर्चा करने वाले हैं ये है CODING-DECODING. हम इसके प्रीलिम्स और मेंस वाले चेहरे को भी देखेंगे कि आखिर प्रीलिम्स क्या पूछता है या फिर मेंस क्या पूछता है। फिलहाल हम पहले समझते हैं कि इस चैप्टर का इंटेंशन और डिमांड क्या है। देखो, CODING-DECODING आपके उस क्षमता को चेक कर रहा होता है कि आप कितने क्विक हैं। क्विक मतलब अब खासतौर पर जो इसका प्रीलिम्स वाला सवाल है उसमें कितने क्विक हैं, अल्फाबेट्स को लेके कितने क्विक हैं। अल्फाबेट्स को लेके मतलब उसके उसमें कितना अच्छा रेस्पॉन्स है आपका, किसी लेटर का फॉरवर्ड रैंक, बैकवर्ड रैंक, उसके पोजीशंस को लेके अल्फाबेटिकल सीरीज में जब हम ए से लेके जेड की बातें करते हैं उसके रैंक्स को लेके कितने क्लियर हैं, ताकि आप प्रीलिम्स और मेंस दोनों तरह के सवालों को सॉल्व कर सकें। तो इस चैप्टर में अगर देखा जाए तो प्रीलिम्स में सिर्फ एक तरह का सवाल पूछा जाता है जनरल तौर पर, वो है आप इसको बोलते हैं हम लोग चाइनीज कोडिंग आमतौर पर बोलते हैं, उसे टेक्निकली हम लोग सब्स्टिट्यूशनल कोडिंग कहा करते हैं। और इस तरह का जो सीरीज है ये हमारे प्रीलिम्स में आया करता है। तो CODING-DECODING में ऑफकोर्स हमारे पास कोडेड लैंग्वेज में कुछ चीज़ें दी रहेंगी, हमें उसे डिकोड करना है। यही पूरे चैप्टर, पूरे सब, इस पूरे चैप्टर का इंटेंशन है, चाहे वो प्रीलिम्स हो या मेंस हो। प्रीलिम्स में बस इतना होता है कि हमारे पास बहुत ज़्यादा कष्ट नहीं होता सवाल में, कुछ बारीक बारीक चीज़ें हैं उसका ख्याल रखें अगर हम, तो सवाल सॉल्व करने में सक्षम हो जाएंगे। एक्यूरेसी के साथ रफ्तार में जब हम सॉल्व करते हैं सवाल को तो एक्यूरेसी कैरी करने में तकलीफ हो सकता है, उसके बारे में बात करेंगे हम जब कॉन्सेप्चुअल चर्चा कर रहे होंगे। तो जब मेंस वाले पार्ट पे जाते हैं हम लोग तो वहां नजर आता है कि मेंस में हमारे पास कंडीशन बेस्ड क्वेश्चंस मिलते हैं, जैसे कि स्टेप बेस्ड सीरीज है या फिर आपका रिजल्टेंट बेस्ड सीरीज है। इन तमाम सवालों में आप देखेंगे स्टेप्स लिखे होते हैं और कंडीशंस मतलब गिवन होते हैं, उसके आधार पे हमें करना होता है। फिर कंडीशनल कोडिंग है।
तो इस जगह पे कंडीशनल कोडिंग हो गया, आपके पास चाइनीज कोडिंग हो गया। आ, नहीं, हमने भी सीरीज का चर्चा किया, वहाँ पे कंडीशन वाला पॉइंट जैसे मैं बोला ना कि कंडीशन कैरी करता है, तो अल्फा न्यूमेरिक सीरीज चैप्टर का जो सीरीज जो मेंस वाला पार्ट है और जो आपके CODing DECODING का जो मेंस वाला पार्ट है, ये दोनों बहुत सिमिलर हैं। मतलब इनको इनको हम मिला के पढ़ सकते हैं। जैसे कि हमने बोला रिजल्टेंट बेस्ड सीरीज, वहाँ भी कंडीशन होगा, स्टेप बेस्ड सीरीज वहाँ भी कंडीशन होगा। इसमें आते हैं, जब हम CODing DECODING में आते हैं तो हमारे पास मिलता है कंडीशनल कोडिंग, यहाँ भी कंडीशन होगा, नाम ही यहाँ तो क्लियर हो गया, नाम से कंडीशनल कोडिंग। जो भी आपसे वो प्रोसेस कराएंगे उससे पहले कंडीशन देंगे। तो जो अल्फा न्यूमेरिक सीरीज हमने पढ़ा है उसमें जो हमारे पास मेंस का पार्ट है या फिर जो हमारा इस चैप्टर का जो मेंस वाला पार्ट है लगभग सिमिलर है, तो आप मिला जुला के पढ़ सकते हैं उसे। फिलहाल हम प्रीलिम्स की बात कर लेते हैं। इस चैप्टर का टारगेट टाइम जो होगा वो हम प्रीलिम्स, जब हम टारगेट टाइम का जिक्र करते हैं तो वो हमारे प्रीलिम्स का ही सवाल हुआ करता है। टारगेट टाइम जो हमारे लिए होगा यहाँ पर वो तकरीबन तकरीबन डेढ़ मिनट के आसपास होगा। That means एक मिनट से लेके डेढ़ मिनट का वक्त आप खर्च कर सकते हैं कितने सवालों के लिए, फाइव क्वेश्चन सेट के लिए। फाइव क्वेश्चन सेट के लिए आप इतना समय खर्च कर सकते हैं। एक बार इसके हम प्रीलिम्स और मेंस वाले वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस को ऑब्जर्व कर लेते हैं। सो प्रीलिम्स में हमारे पास लेटर कोडिंग और नंबर कोडिंग बहुत रेयर टाइम है, लेकिन ये चीजें देखी जाती हैं। Number coding and letter coding बहुत रेयरेस्ट ऑफ द रेयर. ये जैसे हमारे पास जो RRB क्लर्क का एग्जामिनेशन हुआ करता है वहां पे हो सकता है एक दो नंबर का सवाल दिख जाए, लेकिन मेजर जो हमारे पास पोर्शन है वो इसका है। ये हमारे तमाम प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में चाइनीज कोडिंग के नाम से जो आप देखते हैं, आप लोग जो बोलते हैं चाइनीज कोडिंग, वो यही है आपका सब्सटीट्यूशनल कोडिंग कहते हैं इसे। ये कोडिंग हमारा जो है इसको चाइनीज कोडिंग भी कहते हैं। ये हमारे तमाम बैंक एग्जामिनेशन के प्रीलिम्स में फाइव क्वेश्चन के तौर पे या फोर क्वेश्चन फाइव क्वेश्चन अपने को यहाँ से देखा देखा करते हैं हम लोग नॉर्मली। और इसी क्वेश्चन का मैं रेफरेंस लेके बताया आपको कि एक मिनट से डेढ़ मिनट का वक्त लगना चाहिए। इधर अगर हम आएंगे तो ऑफकोर्स ये पूरा पूरा मेंस का सिलेबस दिख रहा है। इस चैप्टर में मेंस का जो वैरायटी है वो काफी बड़ा दिख रहा है। जैसे प्रीलिम्स में बहुत छोटा पार्ट है, मेंस में काफी वैरायटी आपके पास दिख रहे हैं। कंडीशनल कोडिंग है, न्यू पैटर्न कोडिंग है, बाइनरी कोडिंग है, मशीन कोडिंग है, मैथमेटिकल कोडिंग है, स्ट्रक्चर बेस्ड कोडिंग है। So we have six variety of questions. Different examination ask different type of question. जैसे कि अगर हम क्लर्क के मेंस की बात करें तो क्लर्क मेंस में आपको पूछेगा कंडीशनल कोडिंग पूछ सकता है आपसे वो इसके अलावा I think कोई, हाँ ये भी मिल जाता है कई बार, दो तीन नंबर का मिल जाएगा, छोटा कम मार्क्स का मिलता है न्यू पैटर्न फिर, लेकिन मिल जाता है। लेकिन नॉर्मली न्यू पैटर्न जो है पीओ पूछता है, पीओ मेंस, फिर बाइनरी कोडिंग पीओ मेंस, या फिर मशीन कोडिंग पीओ मेंस, या फिर mathematical coding PO mains, structure based coding, ये आपका अगर इसका हल्का वर्जन होगा तो क्लर्क भी पूछ सकता है और अदरवाइज पीओ मेंस। तो ये आपका इस टॉपिक से आप अमूमन देखेंगे कंडीशनल कोडिंग एक ऐसा सेगमेंट है जो कि आपका क्लर्क मेंस पूछ सकता है, अदरवाइज बहुत कम चांसेस होते हैं। तो दो टाइप है, फर्स्ट एंड सिक्स्थ जो है वो आपका मिल सकता है आपके क्लर्क के मेंस एग्जामिनेशन, बाकी पीओ पीओ का सारा सेगमेंट दिख रहा है, ठीक है ना।
ओके, क्लियर है? <clears throat> ठीक है। कोमल कह रही है सर नेगेटिव मार्किंग है क्या? बिल्कुल नेगेटिव मार्किंग है। आप जब भी किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में जाएं तो इस सवाल को पूछने से कतराएं। तमाम एग्जामिनेशन में नेगेटिव मार्किंग है, बहुत रेयर किसी एग्जामिनेशन में देखा जाए तो नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। वैसे अमूमन बैंक के तो तमाम एग्जाम्स में नेगेटिव मार्किंग है। जैसे भी एल आई सी का डबल ए ओ का नोटिफिकेशन आ रखा है, उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन वहाँ पहले से ही कट ऑफ जारी कर दिया गया कि इतना कट ऑफ तो इतना मार्क्स तो लेके आना ही पड़ेगा। चलिए अब सबसे कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट की चर्चा करते हैं। Some basic concept we need to know, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट जो हमें जानना ही चाहिए। क्या क्या जानना चाहिए? सबसे पहले हमारे पास जानकारी होनी चाहिए coding decoding चैप्टर जब पढ़ रहे हैं तो वो है प्लेस वैल्यू ऑफ अल्फाबेट्स। मतलब जैसे जो हमारे पास लेटर्स हैं ए से लेके जेड तक जो हमारे पास अल्फाबेट्स हैं उनके बारे में नॉलेज होना चाहिए पहले आपको। हालांकि ये आपका प्रीलिम्स वाले सवालों में इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन हाँ जो हमने बताया प्रीलिम्स वाले में आपका जो फर्स्ट और सेकंड फर्स्ट पार्ट जो था आपका, जहाँ पे हमने letter coding and word number coding लिख रखा है, वहाँ पे प्लेस वैल्यू का थोड़ा सा नॉलेज आपको होना जरूरी है, अदरवाइज फिर मेंस वाले पार्ट में इसका जरूरत पड़ जाता है। <clears throat> ठीक है, तो ये ए से जेड में से ऐसे इसका रैंक वन होता है, इसका छब्बीस होता है। अगर हम नॉर्मली पढ़ते हैं इसको लेफ्ट टू राइट, इसको हम फॉरवर्ड डायरेक्शन बोलते हैं, या इसे हम वन टू ऐसे ट्वेंटी सिक्स ऐसे पढ़ें अगर बैकवर्ड डायरेक्शन में तो इसको वन इसको ट्वेंटी सिक्स बोलते हैं। इस तरीके से बाकी और भी लेटर्स का रैंक मालूम होना चाहिए आपको। रैंक मालूम कैसे करें, कैसे याद करें, तो उसके लिए आप एक तो इजॉटी है या फिर आप सिफरक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं देखता हूँ, बताता हूँ उस चीज़ को। तो ये दो डायरेक्शन में आपको इस प्लेस वैल्यू का नॉलेज होना चाहिए, साथ ही साथ ऑपोजिट एंड रिवर्स लेटर का भी आइडिया होना चाहिए कि ए का विपरीत कौन है या बी का विपरीत लेटर कौन है। बिकॉज छब्बीस हमारे पास अल्फाबेट्स हैं, तेरह तेरह हो गए, तो एक ए का विपरीत जैसे जेड हो गया, बी का हो गया आपका वाई, सी का एक्स हो गया, ऐसे मालूम होना चाहिए आपको। ठीक है ना। चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं। देखो प्लेस वैल्यू याद करने का एक तरीका मैंने अभी बताया अभी आपको, इसे ए बी सी है तो यहाँ पे वन टू थ्री बोल रहे हैं, इसको बोलते हैं फॉरवर्ड रैंक। वन टू थ्री, जैसे ए का वन है तो ये क्या रैंक है भाई, फॉरवर्ड रैंक है। या फिर हमारे पास जेड को वन कह रहे हैं या फिर हम सी को ट्वेंटी फोर कह रहे हैं तो ये क्या बैकवर्ड रैंक के आधार पर कह रहे हैं, या फिर अपोजिट रैंक कह सकते हैं आप इसे, रिवर्स रैंक। चलिए एक एक आपको ट्रिक देता हूं मैं, कैसे जिसका याद रखने का तरीका होगा कैसे, या फिर आप कैसे जस्टिफाई करें कि हाँ ये मेरा अपोजिट रैंक है या सही रैंक है या नहीं है। किसी भी लेटर का जब दोनों रैंक जोड़ेंगे आप ना, उसका सम सत्ताईस होना चाहिए। 24 plus three is equal to twenty seven, twenty five plus two is equal to twenty seven, twenty six plus one is equal to twenty seven. तो sum of forward plus backward rank must be twenty seven. अब बोलेंगे सर 26 होता है, 27 कैसे आ गया? बिकॉज एक ही लेटर है ना, इसका दो रैंक बोल रहे हैं तो ऑफकोर्स एक तो बढ़ जाएगा टोटल में से। 26 थे, इस लेटर को हमें एक ही बोलना चाहिए, एक ही इसका रैंक होना चाहिए, हम दो रैंक काउंट कर रहे हैं, दैट्स वाई यहाँ पे 27 सम निकल के आता है। दैट वाज द पॉइंट. ठीक है, ये दो अप्रोच है जिसका इस्तेमाल करके आप आराम से आ, याद रख सकते हैं। जैसे कि एजॉटिक का इस्तेमाल करके आप यहाँ पर इनका, जैसे ई का रैंक फाइव है, जे का टेन है, ओ का फिफ्टीन है, टी का ट्वेंटी है या वाई का ट्वेंटी फाइव है, इस तरीके से याद कर सकते हैं। बाकी एक और अप्रोच है जो मैंने जीरो टू हीरो सीरीज में सिखा रखा है, you know picture form of memorising the alphabetical series place value. जैसे कि जी है तो जी का रैंक सेवन कैसे याद रखा है, तो बी बिकॉज हम जी में सेवन को ऑब्जर्व कर सकते हैं। ये देखिए हम जी में सेवन को ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो ये आगे से कभी भूलेंगे नहीं आप। तो ये भी एक अप्रोच है जो मैंने डिस्कस कर रखा है, जीरो टू हीरो वाला जो प्लेलिस्ट है उसको जाके चेक कीजिएगा, उसमें मैंने प्रॉपरली एक लेक्चर में खर्च करके पूरा डिस्कस किया है। एच को हम एट बोलते हैं तो किस तरह से हम उसको ऑब्जर्व करें, या हम एल को ट्वेल्व बोल रहे हैं तो वहाँ पे राइम मिला लिया हम लोगों ने, एल का ट्वेल्व, एल ट्वेल्व, इस तरीके से करके। एक और यहाँ पे रेफरेंस है इस तरीके से, इस इसको मतलब यहाँ पे क्या हो गया, तीन तीन के पार्ट में डिवाइड किया गया, सी थ्री एफ सिक्स या फिर आई नाइन। तो यहाँ तीन तीन में बाइफर्केशन है अल्फाबेटिकल सीरीज का, यहाँ पांच पांच में बाइफर्केशन है। इसके आधार पे आप रेफरेंस लेके आप लेटर्स का रैंक निकाल सकते हैं। रैंक मतलब यहाँ पे जो रैंक निकल के आ रहा है वो फॉरवर्ड, नॉन फॉरवर्ड रैंक कह सकते हैं उसे आप, या फिर नॉर्मल रैंक कह सकते हैं। तो फॉरवर्ड और नॉर्मल रैंक के बाद आपके पास निकल के आता है बैकवर्ड रैंक। बैकवर्ड कैसे निकालें, मान लो हमारे पास ओ का रैंक कितना हो गया पंद्रह, बैकवर्ड कितना होगा तो भाई बारह होगा। कैसे? बिकॉज पंद्रह में बारह जोड़ेंगे तब सत्ताईस होगा, मतलब ओ का बैकवर्ड रैंक कितना है बारह है। बहुत सिंपल फंडा है। टी का रैंक कितना है भाई बीस, इसका मतलब बैकवर्ड रैंक कितना होगा इसका सात होगा। कैसे भाई? तो बीस प्लस सात is equal to सत्ताईस होता है। या जे का रैंक हमारे पास यहाँ बारह दस दिख रहा है, बोला गया भाई जे का बैकवर्ड रैंक क्या होगा, हमने कहा सत्रह। कैसे भाई? बिकॉज जे का फॉरवर्ड रैंक या नॉर्मल रैंक जो है वो दस है, सत्रह जोड़ेंगे तो सत्ताईस होने वाला है। इस तरीके से हम दोनों ही रैंक अपने दिमाग में सेट कर सकते हैं, ठीक है ना। ठीक है, एक बच्चे का कहना है सर क्या आप यहाँ पर चैप्टर का मेंस वाला पार्ट नहीं कराएंगे? नहीं, यहाँ पे हम सिर्फ फाउंडेशन बेसिक बेसिक करा रहे हैं, बाकी BankInG AVENGERS बैच में हम पूरा फुल टू हर एक चैप्टर को पूरा पढ़ा रहे हैं। मतलब मान लो किसी बच्चे को CODING-DECODING पढ़ना है तो वहां से हल्का ग्लिम्स ले सकता है यहाँ से, और उसके बाद वहां पे आराम से आके पूरा फ्लो में पूरे जो हमने जितना भी टाइप बताया है ये पूरे टाइप का डिस्कशन हम एक ही साथ कर रहे हैं। जैसे मान लो हमने भी अल्फान्यूमेरिक सीरीज पढ़ रहे हैं तो अल्फान्यूमेरिक सीरीज में भी ऐसे ही बाइफिकेशन है, तो हम पूरा अल्फान्यूमेरिक सीरीज में हम पूरे पार्ट को खत्म करके फिर इस चैप्टर में आएंगे। इस चैप्टर में आएंगे तो पहले ये पढ़ेंगे, फिर ये पढ़ेंगे, फिर ये पढ़ेंगे, ऐसे करते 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 चैप्टर कंप्लीट। फिर हम नेक्स्ट चैप्टर में जंप करेंगे जो कि इनइक्वलिटीज होगा, फिर वहां भी हम प्रीलिम्स और मेंस कंप्लीट करेंगे, फिर हम चलेंगे सिलोजिज्म में। ये अप्रोच मैं कैरी कर रहा हूँ अपने BankInG AVENGERS बैच में, ताकि जो अभी कैलेंडर आया है उसके आधार पर हम देखें। और ये हर साल कैलेंडर इस तरीके से जनवरी के महीने में ही आता है और ये क्लियर कर देता है कि भाई आपका एग्जामिनेशन जो है वो अगस्त के आसपास शुरू होगा IBPS की तरफ से। तो जो मे, मेजर छह एग्जामिनेशन है, चार जो RRB PO RRB clerk, IBPS PO IBPS clerk और साथ में SBI PO SBI क्लर्क, ये तमाम परीक्षाओं आपकी परीक्षा की बात करें तो second half of the year में शिफ्ट हो चुका है। मतलब कि अगस्त से लेके पूरे लास्ट तक आपका दिसंबर जनवरी दिसंबर तक कह सकते हैं आप पूरा एग्जाम हो जाया करता है। एटलीस्ट प्रीलिम्स तो सबका हो जाता है और बाकी मैक्सिमम का मेंस भी हो जाया करता है। इसी साल की देख लीजिए बाईस में ऐसा ही हुआ, तेईस में भी ऐसा ही होगा। तो पॉइंट ये होता है कि हम अभी से बेसिक यहाँ से ग्रहण करें और फिर अपना डेडिकेटेड क्लासेस ज्वाइन करें, वहां से पढ़ाई करें। ये कोई इसमें कोई दो मत नहीं, ऐसे ही पढ़ाई करना भी चाहिए, सिंपल, ठीक है ना। ओके, आगे बढ़े, चलिए। ये है प्लेस वैल्यू ऑफ अल्फाबेट्स, कैसे कैसे याद रखना है, जैसे मैंने बताया आपको। इसको आप एक बार अपोजिट लेटर्स यहाँ पर है A Z B Y C X D W, इसको एक स्टोरी की तरह भी आप इसको फॉर्म कर सकते हैं, फिर याद कर सकते हैं। बाकी सबका रैंक यहाँ लिख दिया गया है कि ए का रैंक वन है, बी का रैंक टू है, सी का रैंक थ्री है, इस तरीके से।
और एक स्टोरी फॉर्म कर सकते हैं आप यहाँ पर, जिस तरीके से यहाँ दिख रहा है how to memorise opposite letters. तो यहाँ लिखा हुआ make a story like Azad a boy cracks dew even full on GT road, then he crossed high speed Indian railway, met jungle queen of Kanpur, he was a man. कैसे बोला मैंने ये बात? Because A N Z that means Azad, B N Y that is boy, C X मतलब क्रैक्स। इस तरीके से आप तमाम लेटर्स को याद रख सकते हैं आराम से। तो ये तरीका होगा जिस तरीके से आप अल्फ़ाबेट्स को रैंक भी याद रख सकते हैं, उसके अपोजिट लेटर्स को भी याद रख सकते हैं, ठीक है। बाकी अब हमारे पास जो होगा, जो हम चाहते हैं कि हम पहले डिस्कस कर लें, वो हमारे पास है चाइनीज कोडिंग के approaches, how to solve Chinese coding questions, ठीक है ना। क्या होता है चाइनीज कोडिंग वाले सवालों में, इसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। चलिए मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा, उसके बाद रिक्वेस्ट नहीं करूंगा बाद में। कायदे में रहोगे फायदे में रहोगे, मैं कहूंगा चुपचाप कायदे से पढ़ाई कर लीजिए, ठीक है। चलिए, so in this type of coding we will provide we will be provided with some sentences and their codes. We need to identify their codes for each and every specific word by relating those words by finding them common in different sentences. अब बोलेंगे सर कितना क्या क्या बोल दिया आपने, ठीक है ना, ये कुछ ज़्यादा ही अंग्रेजी लिख दिया गया है। नहीं, इतना भी अंग्रेजी नहीं है, समझिएगा। ये चैंपियंस Reasoning जो बुक है ना, उसका आपको टेक्स्ट यहाँ दिख रहा होगा प्रॉपरली। एग्जैक्टली जिनके पास चैंपियंस Reasoning बुक है उनको पता होगा कि एग्जैक्टली ये वहां से ही उठाया हुआ टेक्स्ट है। कह रहा है कि इस तरह के कोडिंग के सवालों में क्या होता है, हमारे पास कुछ सेंटेंसेस दिए जाएंगे और उनके कोड्स भी दिए जाएंगे, लेकिन ये बताया नहीं जाएगा किसका क्या कोड है। We need to identify the codes for each and every specific word by relating those. Relate करके हमें कोड निकालना पड़ेगा। रिलेट मतलब कि चार सेंटेंस है, उसमें से कई वर्ड कॉमन भी होंगे। जैसे कि आप देखिए ना, यहाँ पर चैंपियंस वर्ड यहाँ भी है तो चैंपियंस वर्ड यहाँ भी है, तो इनको रिलेट करेंगे भाई फर्स्ट एंड फोर्थ में है, फर्स्ट एंड फोर्थ में चैंपियंस है, और कोई वर्ड कॉमन है क्या फर्स्ट एंड फोर्थ में नहीं है। एक और वर्ड है ऑलवेज भी है, तो क्या हमारे पास ऑलवेज कहीं और है क्या? नहीं है। तो हमारे पास इन दोनों का कोड जो होगा वो हमारे पास पहले और चौथे में दो कोड ऐसा होगा जो कॉमन होगा। जैसे कि आप यहाँ देखिए, हमारे पास दो कोड कौन से कॉमन है भाई, तो हमने कहा एफ डी यहाँ पर है, एफ डी यहाँ पर है। हमने देखा कि भाई यहाँ पर ई एक्स भी और ई एक्स भी, और ये दोनों कोड देखिए और कहीं भी नहीं होगा। इस तरीके से हम कोड फाइंड करेंगे। This is how we need to identify the codes of each and every words. इस तरीके से निकालना है। जैसे हमारे पास विनर्स यहाँ भी है और यहाँ भी है, और कहीं विनर्स हैं क्या, तो ये एक रेफरेंस समझिए जो दिया हुआ है एक रेफरेंस क्वेश्चन है चाइनीज कोडिंग के लिए कि विनर्स यहाँ भी है और विनर्स यहाँ भी। तो फर्स्ट एंड सेकंड में विनर्स है और कहीं और नहीं है, और कोई भी वर्ड कॉमन है क्या फर्स्ट एंड सेकंड में? कोई और वर्ड कॉमन भी नहीं है। ये तरीका है ऑब्जर्व करने का कि विनर्स विनर्स देख के मत आगे बढ़िए, ये भी देखिए कि विनर्स के साथ साथ और कोई वर्ड कॉमन तो नहीं है फर्स्ट एंड सेकंड में, नहीं है। अब हम श्योर हैं कि कोई एक ही कोड होगा जो फर्स्ट और सेकंड में कॉमन होगा। हमने ऑब्जर्व किया कि सी वाई एंड सी वाई ऐसा कोड है जो कि सिर्फ फर्स्ट एंड सेकंड में है, और ये कोड देखिए तो आप आराम से कॉन्फिडेंटली कह सकते हैं कि ये कोड और कहीं नजर नहीं आएगा, ठीक है। जैसे हम आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं एक बार एक और वर्ड का। जैसे हमारे पास यहाँ पे हार्ड है और हार्ड यहाँ भी है, और ये दोनों ही हमारे पास वर्ड जो है सेकंड और थर्ड में है। और कोई वर्ड है जो सेकंड थर्ड में कॉमन है? हमने कहा नहीं भाई, वर्क यहाँ है तो यहाँ नहीं है, डेली यहाँ है यहाँ नहीं है, विनर यहाँ है यहाँ नहीं। That mean second और थर्ड में एक कोड होगा स्पेसिफिकली जो कॉमन होगा। हमने देखा तो यहाँ पर वाई है और यहाँ पर भी वाई है और ये दोनों वर्ड जो है वो कहीं और नहीं है। इसका मतलब कंफर्म है कि हार्ट का कोड क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। ये तरीका है फाइंड आउट करने का। आपसे अगर पूछा जाए कि साहब ये बताओ, ठीक है बाकी सब तो ठीक है, आर का कोड बताओ क्या होगा, तो हमने कहा भाई बाकी सब कोड निकल ही गया है, बचा हुआ जो हमारे पास होगा वो आर का कोड होगा, जो कि एस टी होगा। अब आर हमारे पास यहाँ भी है और आर यहाँ भी है, तो फर्स्ट एंड थर्ड में अगर आर है और फर्स्ट एंड थर्ड में कुछ और कॉमन नहीं है तो एस टी वर्ड हमारे पास थर्ड में भी मिलना चाहिए और दिख भी रहा है कि हाँ एस टी जो है थर्ड में भी अवेलेबल है। तो ये एक तरीका है जिस तरीके से हम आराम से चाइनीज कोडिंग से नंबर निकाल सकते हैं। लेकिन मसला ये है कि अभी हम लोग इंडिपेंडेंटली, रैंडम हम लोग नहीं है, सवाल के जरिए नहीं, हम इंडिपेंडेंटली हमने यहाँ पर क्या कर दिया है, कुछ कुछ वर्ड का कोड निकालना सीखा है। लेकिन अब हमें देखना पड़ेगा कुछ कॉन्सेप्ट भी है, आइदर और कॉन्सेप्ट जैसे इसे कहते हैं, आइदर और कॉन्सेप्ट। आइदर कब होता है, इसमें दो सिचुएशन है जब हमारे पास आइदर हुआ करता है चाइनीज कोडिंग में। कब कब होता है, जैसे कभी आपके सामने आया भी था, जैसे ऑब्जर्व कीजिएगा, एक सिचुएशन अभी आया आपके सामने जब हमने देखा कि यार जो चैंपियन वर्ड है और जो ऑलवेज वर्ड है, ठीक है ना। अब देखिए चैंपियन से आप, आपको पूछा जाए इस सिचुएशन में कि चैंपियन का कोड क्या होगा, क्या बताएंगे आप। जब आपने ये ऑब्जर्व कर लिया है कि चैंपियन वर्ड हमारे पास कहां पे है, तो हमने देखा चैंपियन हमारे पास फर्स्ट में है और लास्ट में है। साथ में हमने ये भी ऑब्जर्व किया कि एक और वर्ड ऐसा है जो सिर्फ फर्स्ट और लास्ट में है, पहले और चौथे सेंटेंस में है। इसका मतलब क्लियर है कि भाई हमारे पास ये दोनों ही सेंटेंस के जो दोनों ही वर्ड के कोड होंगे वो भी हमारे पास कॉमन निकल के आएंगे। और क्या निकल के आएंगे, तो हमने देखा भाई यहाँ पे हमारे पास एफ डी है, एफ डी है, यहाँ पे हमारे पास ई एक्स है, यहाँ ई एक्स है। आपसे कोई पूछे कि बताओ चैंपियन का कोड क्या होगा, चैंपियन का कोड क्या होगा, तो आप बोलेंगे साहब ई एक्स होगा या फिर एफ डी होगा। ई एक्स और एफ डी कहेंगे आप, आप श्योर नहीं होंगे। जैसे हमारे पास पूछा जाए कि चैंपियंस के साथ साथ हमारे पास ऑलवेज का कोड क्या हो जाएगा, तो यहां भी आपको यही बोलना पड़ेगा, same answer E X oblique F D, इसका भी आंसर होगा सेम, आइदर और, या तो ये या तो ये, या तो ये या तो ये, हम श्योर नहीं कह सकते बिकॉज दोनों ही वर्ड दोनों ही सेंटेंस में कॉमन है। एक सिचुएशन ये हमारे पास केस वन हो गया, एक केस ऐसा होगा, दो ही सिचुएशन है जहां पे आइदर होगा, दो ही बोल रहा हूं, दो नहीं बोल रहा हूं, दो ही बोल रहा हूं, इसका मतलब दो ही केस ऐसा है जहां पे हमारे पास आइदर हुआ करता है। अब बचा हमारे पास क्या, यहाँ बच गया हमारे पास कि और एक केस जो होगा उसमें क्या होगा, हमारे पास ऐसा सेंटेंस होगा, इसमें दो ऐसे सेंटेंस होंगे जहां पे दो वर्ड होंगे और वो दो वर्ड ऐसे सेंटेंस होंगे जहां पे वर्ड तो और भी होंगे लेकिन ऐसे दो कॉमन वर्ड होंगे सिंगल सेंटेंस में। जैसे कि हम ऑब्जर्व करते हैं यहाँ पे हमें नजर आएगा कि हमारे पास थिंग्स एंड डुएबल, नहीं डुएबल तो कहीं और भी है, और आई थिंक कोई ना कोई सेंटेंस होगा हमारे पास जहां पे दो चीजें होंगी।
वर्क एंड, हाँ वर्क एंड डेली, इसको देखिए आप, वर्क हमारे पास है और डेली हमारे पास है। ये दो ऐसे वर्ड हैं जिसको हम कहीं भी ऑब्जर्व नहीं कर सकते। और वर्क हमारे पास कहीं और है क्या, देखो तो इसमें कहीं और है, इसमें है नहीं है। डेली वर्ड कहीं और है क्या, नहीं। जब भी कभी दो वर्ड स्पेसिफिकली एक ही सेंटेंस में हो और वो दोनों ही वर्ड कहीं और ना हो, ये दोनों ही वर्ड क्या है, सिर्फ पहले एक सेकंड सेंटेंस में है और कहीं नहीं है। इसका मतलब क्लियर है कि इस सेंटेंस में इस वाले पार्ट में जो कोड वाला सीक्वेंस है, यहां पर भी दो ऐसे कोड होंगे जिसका क्या, जिसको हम कहीं ऑब्जर्व नहीं कर पा रहे हैं। वाईटी तो हमें कहीं दिखा था, हमें यहाँ पर सी वाई भी कहीं दिख रहा है, लेकिन ईजेड और आपका पीके जो है ना, ये एग्जैक्टली इनका आंसर होगा। क्या होगा भाई, कोई पूछेगा आपसे वर्क का कोड बताओ तो क्या बताओगे आप, बोलोगे यार हम श्योर तो नहीं है, लेकिन ये बोल सकते हैं कि ईजेड और हम पीके बोल सकते हैं। या फिर हमसे पूछा जाए कि आ, सर बताओ डेली का कोड क्या होगा, तो हम बोलेंगे कि यार ईजेड होगा या तो आपका पीके होगा, इनमें से कोई एक ले लीजिएगा आप, ठीक है। <clears throat> आकाश कह रहे हैं सर BanKing AVENGERS में क्लास नहीं हुई थी। हुई थी क्लास, बिल्कुल हुई थी, बिल्कुल टाइम पे अपने हुई थी क्लास, ठीक है। So <clears throat> this is how we need to answer the question. ये हमारे पास दो केस हैं आइदर और के। अब बारी है कि हम थोड़े सवाल प्रैक्टिस करें, क्योंकि हमने जो बेसिक आइडिया लेना था हमने ग्रैब कर लिया है। इसके आधार पर हम कुछ सवाल प्रैक्टिस करके देखते हैं कि सवाल आखिर कैसे आंसर किए जाते हैं। तो ये हमने जो अभी दो केस बताया है वो दोनों केस यहाँ पर लिखे हुए हैं, केस वन और केस टू। इसको आप बाद में कॉपी कर लीजिएगा। जो हमने बताया है एग्जैक्टली जो अभी समझाया आपको, उन्हीं बातों को यहाँ पे शब्दों में आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। हम चलते हैं सवाल की तरफ। पहला सवाल रख रहा हूं मैं आपके सामने। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, इसका हिंदी लैंग्वेज अवेलेबल है, टाइमर आपके पास रख दे रहा हूं। Try out to solve the question please. चले, अभी हमारे पास एक सिंपल सवाल है, पूछा गया स्कोर्ड का कोड क्या होगा। हमने कहा भाई स्कोर्ड का कोड निकालना है आपको। हमारे पास यहाँ पे चार सेंटेंस दिया गया है और चार सेंटेंस में अलग अलग शब्द हैं, कुछ कॉमन वर्ड भी ऑफकोर्स होंगे ही होंगे, तभी तो चाइनीज कोडिंग का सवाल क्रिएट होगा। स्कोर्ड वर्ड सबसे पहले हमें ढूंढना पड़ेगा स्कोर्ड वर्ड कहां पे है। कई बच्चे गलती क्या करते हैं, उनको दिखता है कि अच्छा ठीक है इस सबका कोड पहले निकाल के लिख लो। कई बच्चे गलती करते हैं, इन सबका कोड पहले निकाल के लिखेंगे वो, फिर सवाल को सॉल्व करना शुरू करेंगे। That approach is actually the old approach, उसको कैरी मत कीजिएगा बिकॉज अभी एग्जामिनेशन का ना डिमांड बहुत क्लियर है भाई साहब, बहुत रफ्तार में उनको आंसर चाहिए। और ये सवाल जो है नॉर्मली आपको देखा जाए तो तमाम एग्जाम्स पूछा करती हैं, लगभग प्रीलिम्स के तमाम एग्जाम्स, चाहे पीओ हो क्लर्क हो, सब लोग कभी कोई भी पूछ सकता है इस सवाल को। स्कोर्ड वर्ड है, हमने स्कोर देखा फर्स्ट में है, सेकंड में नहीं है, थर्ड में है और फोर्थ में नहीं है, मतलब फर्स्ट एंड थर्ड में स्कोर्ड वर्ड नजर आया। अब यहाँ पे none of the none of the above का भी विकल्प दिख रहा है, इसका मतलब ये हो सकता है कि यहाँ पे कोई और वर्ड भी कॉमन हो, एक बार क्रॉस चेक कर लेंगे हम लोग तुरंत से। और कोई वर्ड है क्या जो फर्स्ट एंड थर्ड में कॉमन है? हमने कहा नहीं भाई, कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा है। मार्क्स है लेकिन मार्क्स कहीं और भी है, तीसरे जगह पे भी है, मार्क्स है, मार्क्स है लेकिन मार्क्स कहीं और भी हो गया, तो हमें अब हमारे लिए फर्क नहीं पड़ेगा वो। अब कंफर्म है कि फर्स्ट एंड थर्ड में कोई एक ही कोड होगा जो कॉमन होगा। हमने देखा फर्स्ट में हमारे पास लिन है तो यहाँ नहीं है, रेड है तो यहाँ है, थर्ड में भी रेड है, जी आर एम है तो यहाँ भी है, लेकिन जी आर एम कहीं और भी है, तो कंफर्म हो गया जी आर एम किसका कोड होगा, ब्लू वहां पर है, यहाँ नहीं है। Correct answer is red, option number B is the correct answer. इस इस तरह से प्रोसेस करना है और ये प्रोसेस करने का रफ्तार जो होना चाहिए आपका, ये बहुत तेज होना चाहिए, बस इतना ध्यान रखिएगा। सवाल नंबर दूसरा आपके स्क्रीन पे है, टाइमर ऑन है। ज्योति वर्मा BankIngAvengers का बैच जो है वो बाइलिंगुअल होता है, जैसे इस तरह से देखा सवाल आपको इंग्लिश हिंदी दोनों में लिखा हुआ है, तो वैसे ही हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों मिला के पढ़ाते हम बिल्कुल इसी लैंग्वेज में जैसे पढ़ा रहे हैं। सवाल में कहा गया है कि dash is the code for Y E L in the given code language, that means L का कोड फाइंड करना है अपने को। यल किसका कोड है ये फाइंड करना है। तो हमने देखा यल कहां पे है, तो हमने देखा यहां पर है, और कहीं है क्या, तो हमने देखा भाई साहब यहां भी है, और कहीं है क्या, नहीं। मतलब कि सेकंड लास्ट, सॉरी सेकंड में और लास्ट में है, सेकंड सेंटेंस में ये कोड दिख रहा है और लास्ट वाले में दिख रहा है। तुरंत से हम ये प्रोसेस करेंगे, क्या हमारे पास कोई और ऐसा कोड है क्या जो सिर्फ सेकंड और लास्ट वाले में दिख रहा है। हमने कहा भाई ब्ला यहाँ है, यहाँ नहीं है, पिन यहाँ है, यहाँ भी है, लेकिन पिन कहीं और भी हटा दीजिए, लिन यहाँ है, यहाँ नहीं। That means ये कंफर्म है कि ये सिंगल यूनिक कोड है, इसका कोड में हमारे पास निकल जाएगा यहाँ से। तो हमने देखा भाई यहाँ पे हमारे पास हाईएस्ट नहीं है, अमंग यहाँ भी है और यहाँ भी है, ऑल नहीं है, स्टूडेंट्स यहाँ यहाँ दोनों जगह पे है, लेकिन स्टूडेंट्स हमारे पास कहीं और भी है, मतलब अमंग का कोड, अमंग जो है वो कोड है यल का। Correct answer is option number A, that is among. तो ये प्रोसेस करना, और ये बहुत जल्दी में होता है, बहुत टाइम नहीं लगता है इसमें, और कोई कलम उठाने की आवश्यकता ही नहीं है इसमें, बस नजर का खेल है कि आप कॉन्सेंट्रेशन कितना बढ़िया बनाते हैं, कॉन्सेप्चुअली कितने स्ट्रांग है कि किस किस तरह से प्रोसेस करते हैं इसको। ये नहीं कि हर बड़ी में देखा यल यहाँ यल यहाँ तुरंत कोड निकलना नहीं, तुरंत चेक कीजिए कि सेकंड और थर्ड में और कोई कोड कॉमन है क्या। अमूमन मिस्टेक यहीं पे हो जाता है स्टूडेंट से, तो ये नहीं करना है आपको। सवाल नंबर तीन आपके स्क्रीन पे है, टाइमर ऑन है।
चलें, पिन हमारे पास बहुत जगह दिख रहा है, सेकंड थर्ड फोर्थ हर जगह पिन है, और वहां पे बहुत सिंपली हमें कुछ, कुछ देर पहले पिछले सवाल को सॉल्व करते से मैंने ऑब्जर्व कर लिया था कि ये तीन वर्ड यहां पर दिख रहे हैं students, option number C is the correct answer. ठीक है ना, बहुत आराम से दिख गया था ये चीज। और ये चाइनीज कोडिंग में हमेशा होगा आपके साथ कि कोई आप किसी एक वर्ड का जिस, जिस वर्ड का आप कोड निकालने जा रहे होंगे आप उसके साथ साथ किसी और का भी निकाल लेंगे। या फिर एक और चीज आपके साथ होता है कि जब भी आप पांच सवाल का सेट लेके बैठते हैं तो आप जब तक पहला दूसरा तीसरा सवाल कर रहे होते हैं तब तक होता है चौथे सवाल में जो डिमांड किया गया उसका आंसर आप पहले दूसरे तीसरे सवाल करते करते निकाल लिए, या तीसरे सवाल का जो आंसर क्वेश्चन पूछा गया है उसका आप कहीं ना कहीं पहले और दूसरे सवाल में जो सवाल पूछा गया उसको निकालते समय कहीं ना कहीं आपका नजर पड़ चुका है, तो ये बड़ा सपोर्ट हो जाता है वहां से। सवाल नंबर चार आपके स्क्रीन पे है, what is the code for the word marks? Timer. Sir LIC के लिए स्टार्ट कब से करेंगे आप? एलआईसी के लिए बैच उन्नीस तारीख से स्टार्ट है एप्लीकेशन पे। चलें, what is the code for the marks? Word पूछा गया, मार्क्स का कोड क्या होगा? हमने कहा भाई मार्क्स वर्ड भी हमारे पास I think वही जगह पे था, फर्स्ट में है, थर्ड में है और फोर्थ में है। तो जाहिर सी बात है कुछ, आ, कुछ ऐसा चीज होगा, G R M G R M G R M, that means correct answer is G R M, option number A is the correct answer. अब आप खुद बताइएगा, सिंगल अभी पहले सेट में आपको क्या दिख रहा होगा, सिंगल सिंगल वर्ड के सवाल अभी हमने सारे कराए हैं, चाहे वर्ड से कोड निकालना हो, कोड से वर्ड निकालना हो, दोनों सिचुएशन में। तो यहाँ पे आपको एक बात तो समझ में आ ही गया होगा कि अच्छा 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 क्लियर है, मतलब सिंगल वर्ड वाले में तो खैर कष्ट नहीं होने वाला सर, दस सेकंड के अंदर सवाल का जवाब आपके सामने होगा। ये आप भी जानते हैं कि दस सेकंड से अधिक का सवाल नहीं लगेगा इसमें, हो ही नहीं सकता इस तरह के सवालों में दस सेकंड से अधिक का समय खर्च हो जाए। और यही अपने को ट्रेन करना है कि उससे भी और रिड्यूस कैसे किया जाए एक्यूरेसी का ख्याल रखते हुए। पढ़ा, दस सेकंड के अंदर सवाल कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। अब दो वर्ड आपके सामने आया है, टाइमर ऑन कर रहे हैं।
रिकॉर्डिंग मिल जाएगी आपको BankING AVENGERS की, प्रोसेस में होगा वो, ऑटोमेटिक प्रोसेस होता है, वो आपको पहुंच जाएगा। चले, यहां पर हमने सिंगल वर्ड का तो कोड निकाल लिया, अब हम उसको सीख भी चुके हैं कितना आराम से निकाला जा सकता है। अब सेकंड हमारे पास है हाईएस्ट। अब यहां पे दो वर्ड दे दिया गया, हाईएस्ट स्कूल। ध्यान से करना है अब सवालों का आंसर। जैसे ही सिंगल वर्ड से डबल वर्ड में पहुंचते हैं आप, थोड़ा सा कष्ट बढ़ जाता है, बिकॉज दो दो वर्ड पूछ दिया गया है। इसमें कई बार ऐसा भी होता है कि दोनों में से एक वर्ड कोई नया दे देगा, बिल्कुल इसमें दिया ही नहीं हो। फिलहाल चेक करते हैं, दोनों वर्ड इसमें दिया गया ना, तो हमने देखा भाई हाईएस्ट वर्ड तो यहाँ पर है, हाईएस्ट यहाँ भी है, और हाईएस्ट हमारे पास मतलब दो ही जगह पे है, फर्स्ट एंड सेकंड में। और कोई वर्ड है क्या जो सिर्फ फर्स्ट एंड सेकंड में? हमने कहा नहीं भाई, और कोई वर्ड तो नहीं, हाईएस्ट का कोड तो निकल जाएगा इसका मतलब बहुत क्लियरली। सबसे पहले हाईएस्ट का ही कोड निकालते हैं। हमने देखा भाई वहां पे हाईएस्ट का कोड जो होना चाहिए वो होना चाहिए लिन, बिकॉज ये ये कोड कहीं है भी नहीं, दैट मीन एल आई एन तो चाहिए अपने को, एल आई एन चाहिए, दैट मीन हमारे पास दो विकल्प गया। ऑप्शन में यहां पर बी और इधर बी और सी कह रहा है, जब बी कट चुका है तो ये ऑप्शन अपने आप कट चुका है। अब L I N and L I N यहां भी है, एम ए एन है, बी एल यू है। हमने ऑब्जर्व किया कि हमारे पास स्कूल वर्ड जो है वो अकेले यहां दिख रहा है, और कहीं दिखा क्या स्कूल वर्ड? नहीं। स्टूडेंट कहीं और भी है, मतलब कंपैरिजन करके आंसर निकाला जा सकता है, अमंग कहीं और भी और मार्क्स कहीं भी। स्कूल वाले में क्या है भाई, हमारे पास जो बी एल यू है वो है ही नहीं। चौथे बार जिस जिस सेंटेंस में स्कूल वर्ड है उस सेंटेंस में हमारे पास बी एल यू ही नहीं है। That means correct answer is cancel out, of correct answer is option number C, L I N and साथ में हमारे पास M A N, that's it. ये अप्रोच हो गया सवालों को प्रोसेस करने का। बस मसला क्या है कि आप इसी जो ये प्रोसेस हमने जितना किया है इस प्रोसेस को आप कितना क्विक निभाते हैं, और ये क्विक निभाने वाली हरकत जो होगी वो प्रैक्टिस के दम पे आएगी। सिंपल सा बात है। सवाल number six, that means next set of question आपके सामने है। ये रहा आपके पास नया रेफरेंस और नया सवाल, ध्यान से कीजिएगा प्लीज।
एवरी का कोड पूछा गया आपसे, वर्बली सॉल्व करना है, no need to use the pen as well, आपको कलम का इस्तेमाल भी नहीं करना है, ठीक है। सवाल में कहा गया एवरी का कोड क्या होगा, हमने कहा भाई एवरी वर्ड हमारे पास फर्स्ट में नहीं है, सेकंड में नहीं है, थर्ड में है और फोर्थ में है। थर्ड एंड फोर्थ में दिख रहा है, लेकिन तुरंत से हम उसके आंसर की तरफ नहीं भागेंगे, तुरंत ये चेक करेंगे हम लोग कोई और ऐसा वर्ड है क्या जो सिर्फ सेकंड सेकंड लास्ट और लास्ट में है। हमने कहा गेटिंग वर्ड तो इसमें नहीं है, <clears throat> फास्ट वर्ड है यहाँ, फास्टर है नहीं होगा, कॉमन नहीं है। मंथ वर्ड यहाँ दोनों जगह दोनों जगह दिख रहा है और ये मंथ वर्ड हमारा इससे पहले कहीं और नहीं है। That means ये दो वर्ड हो गए जो क्या हो गए, दो सेंटेंस में कॉमन है। अभी कुछ देर पहले हमने पढ़ा कि दो केसेस हैं आइदर और के, तो उसमें क्या होता है जब कोई भी दो सेंटेंस ऐसा होगा जहां पे दो वर्ड कॉमन होगा उसमें और वो दो वर्ड कहीं और नहीं होंगे। अब ये एवरी मंथ एवरी मंथ जो है ये किसी और सेंटेंस में नजर नहीं आ रहा है, इसका मतलब क्लियर है इसका उत्तर जो है वो डेफिनेट तौर पे तो पॉसिबल ही नहीं है, because इसने क्या पूछा है, which of the following is the which of the following which of the following is the code for every, हम बोलेंगे सी एन डी। अब यहीं पे समझिएगा एक बात, कई बार एग्जामिनर खेलता कैसे है, आपसे गलती कैसे कराता है। वो यहां पे आएगा बोलेगा इज द नहीं, यहां पे लिख देगा कैन बी, इसको हटा देगा, ठीक है, कैन बी लगा देगा वहां पर कि which of the following can be the code for the every in the given code language. अब हमारे पास इसमें से जो इसका आइदर और बन रहा होगा उस आइदर में से कोई एक यहां रख देगा, ठीक है, दोनों नहीं रखेगा, फिर एक रखेगा कोई भी, और फिर सीएनडी भी रख देगा, एक नन ऑफ this भी रख देगा, बच्चा स्लिप कर जाता है उस तरह के सवालों में। जबकि जब भी यहाँ पर कैन भी रहेगा तो आपको ख्याल रखना है कि हमें जो आइदर और में उत्तर बन रहा था उनमें से कोई एक अगर नजर आता है तो हमारा आंसर हो जाएगा, दोनों नहीं, उनमें से कोई एक होना चाहिए ऑप्शन बॉक्स में, दोनों रहेगा तब तो कहाँ से हो पाएगा आंसर, फिर तो सीएनडी या सीएनडी मार्क करना पड़ेगा, दोनों रहेगा तो ऑफकोर्स हम वहां पर एक रहेगा तो हम उसको मार्क करके निकल जाएंगे, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर इज द बोला है तो हम यहाँ पर आंसर करेंगे सीएनडी। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर सेवन आपके स्क्रीन पे है, टाइमर ऑन है। सिमिलर अप्रोच का क्वेश्चन आपके सामने डाला गया है बिल्कुल। एक बच्चे ने कहा है लिख के ज्यादा इजी होता है, थैंक यू सो मच समझाने के लिए हमें, लेकिन सही बता रहा हूं, अगर समझदार हो तो समझ जाओ, वरना खराब जब मुझे ज्यादा उस्ताद नजर आ रहे हैं। कई बच्चे होते हैं इनको जिनको कितना भी समझा लो ना समझेंगे नहीं, नहीं नहीं नहीं, नहीं सर लिख के ज्यादा अच्छा होता है। अरे क्यों अच्छा होता है भाई, तुम दिमाग को एक सपोर्ट क्यों दे रहे हो और टाइम क्यों ज्यादा खर्च कर रहे हो? आप ये क्यों नहीं समझते हो कि आपको सॉल्व करना आता है, ये मैटर बिल्कुल नहीं करता है भाई परीक्षाओं में, आपको कितना जल्दी सॉल्व करने आता है ये मैटर करता है। बहुत सारे ऐसे मठाधीश लोग हैं समझाने वाले बच्चे को ना हमेशा बच्चे के हक में बात करेंगे। बच्चा बोला कट ऑफ कितना जाएगा, 50 नंबर जाएगा। बाद में फिर आके बोलेंगे सॉरी माफी दे दो, गलती हो गया मेरे से, मैंने 50 बोल दिया था, मेरा प्रेडिक्शन गलत हो गया। क्यों? क्योंकि उनको बच्चों का ना वो चाहिए, सर सही बोल रहे हैं, मैं भी आ जाऊंगा इसके अंदर, मेरा भी हो रहा है। ये झूठा दिलासा क्यों देना है? अब बच्चे ने बोला कि सर, अ, लिख के ज्यादा अच्छा होता है, बहुत तो बोल देंगे हाँ बेटा सही बोल रहे हो, मैं बोलूंगा नहीं हो रहा भैया, गलत बोल रहे हो तुम। ये क्लियर है। आप अगर गलत बोल रहे हैं तो गलत थोड़ी मान लेंगे हम, क्यों बोल रहे हैं भाई उस बात में? आप, हम स्टूडेंट के हक में सिर्फ बात करेंगे, दैट इज रॉन्ग। स्टूडेंट को गलत मामला, मतलब इन द सेंस गलत भी तो पता हो सकता है उसे, हम तो लगातार ही घिस रहे हैं, हमें तो पता है ये चीज कि अप्रोच क्या बेस्ट है, ठीक है ना। आइए, <clears throat> बोला गया dash is the code as, dash is coded as MOV, मतलब कोड से अपने को वर्ड बनाना है, ठीक है ना। हमने देखा एमओवी हमारे पास फर्स्ट में है, सेकंड में है, थर्ड में है, तो तीन जगह अगर है हमारे पास तो ऑफकोर्स एग्जैक्ट आंसर निकाला जा सकता है। कॉमन कोड क्या है हमारे पास, कॉमन वर्ड क्या है, गेटिंग हमारे पास दिख रहा है, getting, that means option number B is the correct answer for this question, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 8 आपके स्क्रीन पे, टाइमर ऑन। कहा गया dash is coded as S A T, मतलब कोड से फिर से वर्ड बनाया जा रहा है। हमारे पास एस ए टी कहां देखा गया है, एस ए टी हमारे पास सेकंड लास्ट सेंटेंस में दिख रहा है और एस ए टी हमारे पास कहीं और नजर नहीं आ रहा है। मतलब कि ये वर्ड जो हमारे पास है, ये कोड जो आपको दिख रहा है, ये सिर्फ हमारे, अ, सेकंड लास्ट सेंटेंस में दिख रहा है। कोई और ऐसा कोड है क्या जो सिर्फ वहीं दिख रहा है? जी ए टी कहीं और भी है, एमओवी तो था ही, पीओटी भी, that means हमारे पास ये यूनिक कोड है तो यूनिक वर्ड भी होगा। गेटिंग वर्ड कहीं और था, एवरी वर्ड कहीं और है, मंथ कहीं और है, that means fast is the word जिस जो किसकी एस ए टी का कोड होगा, that means option number D is the correct answer for this question. आप समझ रहे हैं, सिंगल वर्ड से सिंगल कोड निकालना या सिंगल कोड से सिंगल वर्ड बनाना 10 सेकंड का खेल है मैक्सिमम, मतलब बहुत स्लो है आप, 10 सेकंड, ठीक है ना। आपको मैं सवाल का कॉम्पोजिशन भी बताऊंगा अभी, किस कॉम्पोजिशन में सवाल रखा जाता है एग्जामिनेशन में। सारे सवाल तो सिंगल वर्ड वाले होंगे नहीं, मैं उसका भी कॉम्पोजिशन दिखाऊंगा और फिर बताऊंगा आपको कि आखिर हमने क्यों लिखा है रेंज 1 मिनट से लेकर 1.5 मिनट तक में आप सवाल को सॉल्व करना चाहिए, ठीक है। टाइमर ऑन कर रहा हूं।
साहब आप बताइए कट ऑफ कितना है एलआईसी का? एलआईसी का कट ऑफ कैसे अभी बता सकते हैं हम? ये बता सकते हैं आपको कि उन्होंने क्या दिया है फिलहाल, अब एग्जाम के बाद ही कोई कट ऑफ बता सकता है ना। तो देखो अभी उन्होंने जो रेफरेंस दिया है कि भैया अठारह नंबर तो चाहिए आपको मैथ्स और Reasoning में, अगर आप जनरल कैटेगरी ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो, मतलब पैंतीस में से अठारह तो होने ही चाहिए आपके, तब आपका बेड़ा पार होने वाला है। मतलब उसके बाद ही आपका कुछ चेक होगा कॉपी वॉपी, मतलब उतने, उतना तो लाना ही पड़ेगा, उसके नीचे गए तो फेल हो गए, ठीक है। <clears throat> मैरिड का क्या कोड है ये पूछा जा रहा है आपसे। मैरिड वर्ड हमारे पास फर्स्ट में है, सेकंड में है और सिर्फ फर्स्ट सेकंड में है। और कोई वर्ड है जो सिर्फ फर्स्ट सेकंड में है? हमने कहा भाई साहब वेरी भी है। क्या है? वेरी। वेरी यहां पे है, यहां पे है, मैरिड यहां पर है, यहां पर है, और कहीं पे है क्या? वेरी वर्ड नहीं है, एवरी वर्ड है, वेरी वर्ड नहीं। कंफ्यूजन के लिए देख रहे हो यहां भी फास्ट और फास्टर दिया है, यहां भी वेरी और एवरी दिया है, ताकि आप कंफ्यूज हो थोड़े से। Now will try to find out. देखो एग्जैक्ट आंसर तो पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ पे सीएनडी दिया नहीं है। यहाँ पर क्या पूछा है? What is the code. Code find करने मत चले जाना। अब देखो जो बच्चा कह रहा था सर सबको लिख लेंगे तो हो जाएगा, अरे दुष्ट लॉजिक पकड़ो यहाँ पर। अब जैसे इस, इस सवाल का हमारे पास जो विकल्प को देख देख के लग रहा है, सब जो कॉन्सेप्ट जानते हैं अगर तो व्हाट इज पूछा है, ये दोनों वर्ड हमारे पास आइदर की तरफ इशारा कर रहा है, कंफर्म है कि चार वर्ड, ये चारों ऑप्शन तो हो ही नहीं सकते, बचा क्या हमारे पास ऑप्शन नंबर ई, बात खत्म है। ऑप्शन नंबर ई में क्या दिया है? ईदर बी और सी, मतलब ये भी कंफर्म हो गया कि भैया आर ए टी और सी ए टी, या दैट इज वही आइदर में चल रहा है, बिना फाइंड किए फाइंड कर लिया हम लोगों ने, ठीक है ना। That is the approach, this is smart approach. सवाल नंबर दस, अर्जेंट सून, दो वर्ड फिर से दिया गया है, दो कोड आपको निकालना है, क्या होगा? अर्जेंट सून, ये दो वर्ड हमारे पास है। हमने देखा कि यार, इसमें से अर्जेंट वर्ड तो हमारे पास दिख रहा है यहाँ पे, एंड सून वर्ड यहाँ पे है, और ये दोनों में से कोई भी वर्ड दोबारा नहीं दिख रहा है। एक बार दिखा, सून भी सिर्फ हमें एक बार दिख रहा है, और मतलब इन द सेंस ये, ये भी यूनिक वर्ड है और ये भी यूनिक वर्ड है, इस अपने सेंटेंस का यूनिक वर्ड, मतलब कि इसको कहीं और देखनी, रिलेट नहीं कर सकते इसको, कहीं से रेफरेंस नहीं इसके लिए हमारे पास है। चेक कीजिए इसमें कोई ऐसा कोड है क्या जिसका जो कोड कहीं देखा है, हमारे पास कैट कहीं देखा गया क्या? तो हमारे पास कैट जो है वो देखा गया है, हैट देखा गया है, नहीं देखा गया, that means hat is the answer. किसका? सून का तो हैट हो गया, हैट चाहिए अपने को भाई साहब, हैट नहीं है तो गया, ऑप्शन नंबर ए और डी गया। बी और सी में इसको आंसर होने वाला, चेक करते हैं। अर्जेंट वर्ड वाले सेट में चलते हैं, रेड कहीं और है, मैसेज हमारे पास आ, कहीं और नहीं है, तो ऑफकोर्स हैट और message in the sense M S G is the correct answer, option number B is the correct answer. ये अप्रोच है सवाल को सॉल्व करने का।
ठीक है। So I request everyone to understand the topic. अब देखो काम क्या है स्टूडेंट्स का एग्जामिनेशन में क्या होता है, हमारे पास जो पाँच सवाल पूछे जाते हैं उनमें से एक सवाल जो होगा वो सिंगल वर्ड वाला हो जाएगा, सिंगल वर्ड का क्वेश्चन हो जाएगा। एक वर्ड हमारे पास जो होगा वो हमारे पास हो जाएगा डबल वर्ड वाला, डबल वर्ड वाला। एक सवाल हो जाएगा आपके पास कंडीशन वाला। अभी कंडीशन वाला सवाल तो हमने पूछा ही नहीं इसमें, चाइनीज कोडिंग में कंडीशन वाला सवाल जो आता है एक वो हो जाएगा। एक होगा जहां पे आपके पास थ्री वर्ड डाल सकता है, वो थ्री वर्ड डाल दिया। और एक सवाल हो जाएगा फिर से आपके पास जहां पे एक सिंगल कोड से कोड टू वर्ड बोल देगा, एक कोड से वर्ड निकालो, जैसा अभी आपने सॉल्व किया। ये कॉम्बिनेशन अमूमन देखा करते हैं हम लोग, ठीक है ना। इसी में से कोई एक आइदर भी कैरी कर रहा होगा, ठीक है ना, एक आध इसी में से आइदर हो जाएगा। तो सिंगल वर्ड या सिंगल कोड वाले का तो दस दस सेकंड टाइम होता है, बाकी का एवरेज मान लीजिए बीस सेकंड, तो बीस तिहाई साठ और दस दस बीस, साठ और बीस कितना अस्सी, मतलब मैक्सिमम आपके पास जो मैं रेंज रखा हूँ एक मिनट से डेढ़ मिनट का वक्त, उतना लगना चाहिए आपका पांच सवाल सॉल्व करने में। तो पूरा आपके पास जो पांच सवाल का जब सेट आप उठाएं तो आप ये देखिए कि एक सवाल का मत देखिए, हर एक सवाल का, अब ये देखिए कि आप पांच सवाल में क्या आप डेढ़ मिनट के अंदर, मतलब वो सत्तर सेकंड, अस्सी सेकंड, नब्बे सेकंड के अंदर कर पा रहे हैं क्या, चाहे वो किसी भी तरह का सवाल हो। अगर ईजी सेट है तो आपके पास इंक्लिनेशन जो होना चाहिए वो सत्तर सेकंड के आसपास हो, अगर टफ सवाल है तो उसका इंक्लिनेशन जो है नब्बे सेकंड की तरफ चला जाए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसके रेंज में कर लेना चाहिए सवाल आप, ठीक है ना। So I hope you got the idea about the basic concept of Chinese coding और you can say coding decoding as well. Coding decoding का ये बेसिक आइडिया आपको मैंने यहाँ बता दिया है। साथ ही साथ उसके फर्स्ट वेराइटी ऑफ क्वेश्चन जो हम प्रीलिम्स में देखा करते हैं उनके सवाल भी आपके सामने रख दिए हैं ताकि आप प्रैक्टिस कर सकें। ध्यान रखिए IBPS का कैलेंडर आ चुका है तो आपके एग्जाम का डेट भी क्लियर हो चुका है। पाँच अगस्त को पहला परीक्षा है RRB पीओ का, और पाँच और छः को RRB पीओ का एग्जामिनेशन है। फिर आई थिंक नेक्स्ट एग्जाम जो तीन डेट दिया गया अगस्त में उसका एग्जामिनेशन आपके uh, उसी में RRB क्लर्क का एग्जामिनेशन उसी अगस्त के महीने में बाकी तीन वीकेंड्स पे है। तो ये चीज़ें आपके पास सब कुछ क्लियर है। उसके बाद आपके जैसे ये एंड होगा तुरंत से आपका IBPS क्लर्क का एग्जाम हो जाएगा, वो एंड होगा उसका किसी और का मेन शुरू हो जाएगा, फिर किसी अपना IBPS पीओ का एग्जाम प्रीलिम्स आ जाएगा। उसके बाद एग्जाम्स का लाइन लगा रहेगा। उसके बाद आपको सिर्फ एग्जाम एग्जाम देने हैं और बस सेलेक्ट होना है। सेलेक्ट होने के लिए करना क्या, लगातार बने रहना है और कुछ नहीं करना। सेशन को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। बाकी डबल वैलिडिटी अभी भी एक्टिव है, जिनको वहाँ पे एनरोल करना है कर सकते हैं। डेडिकेटेड स्टडी कीजिए प्लीज़, बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, लगातार पढ़ना है, इस बात को सेट कीजिएगा। बहुत छोटा सिलेबस है बैंक का, एसएससी या फिर किसी रेलवे या फिर किसी और एग्जाम की तरह जीएस बहुत बड़ा सा या फिर बहुत बड़ा सा एडवांस मैथ्स और फिर अर्थमेटिक मैथ्स और ये मैथ्स और वो रीजनिंग, ऐसा नहीं है। बहुत टू द पॉइंट सिलेबस होता है हमारे बैंक का, बहुत टू द पॉइंट एग्जाम भी होता है, बहुत टू द पॉइंट तुरंत टाइम पर रिजल्ट भी आता है। छह महीने के अंदर सब हिसाब किताब हो जाया करता है। सो बैंक महापैक में एनरोल करने के लिए आप मेरा रेफरल कोड इस्तेमाल कर सकते हैं, Y one double eight double validity active है, उसका लाभ उठा सकते हैं। ये बैचेस हैं फिलहाल, BankInG AVENGERS बैच जो प्योर फाउंडेशन बैच है और जो हम चाहते हैं कि जब जिस वक्त बच्चा तैयार हो, मई जून के महीने तक तैयार होना चाहिए बच्चा, वो मई इस इस बैच को हम मई तक पढ़ा रहे हैं। <clears throat> तो ये बैच उस तरीके का बैच है कि मई तक लेके जा रहे हैं इस बैच को, मतलब आराम से एकदम सुकून से पढ़ने वाला बैच है, एक एक कॉन्सेप्ट को तोड़ तोड़ के समझने वाला बैच है ये वाला। और ये आपका L I C double O का बैच है, इसको हम उन्नीस तारीख से स्टार्ट कर रहे हैं। ये उन बच्चों के लिए है जो रिपीटर्स हैं, खासतौर पर रिपीटर वाले बच्चों के लिए ये बैच लेके आ रहे हैं। जो सिलेबस को जानता है उस बच्चे के लिए बैच है। जिनके पास बैंक महापैक है वो मैं चाहूँगा नहीं कि फ्रेशर है और बैंक महापैक है तो इस बैच में कूद जाए, बिल्कुल मत कूदना। या कोई अगर नया बच्चा है वो इस बैच को एनरोल करे, बिल्कुल मत करना। ये बैच किसके लिए है? L I C double O double A O. मैं चाहता हूँ वो बच्चा इसमें जरूर शामिल हो जो पिछले परीक्षाओं में थोड़ा सा कुछ नंबरों से रह गया है, उनके लिए ये बदले का मतलब भावना के साथ एकदम पहुंचिए, यहाँ पर आग लगा दीजिए इसमें, इस इसमें नहीं परीक्षा में फोड़ दीजिए बिल्कुल। और ये आपके लिए होना चाहिए जिन जो फाउंडेशन बना रहे हैं अपना बच्चा, बहुत ध्यान से डेडिकेटेड स्टडी कीजिए इसमें आके, चुपचाप एकदम डिसिप्लिन, डेली आना है क्लास, कुछ भी हो जाए क्लास में डेली आना है, क्लास करना है, दैट इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। और ये सारा चीज दोनों ही दोनों ही बैच लेकिन बैंक महापैक के पार्ट में है, बैंक महापैक में बैंक महापैक में दोनों चीजें होंगी, इसलिए बोलता हूँ bank Mahapack is the best thing. क्यों? अब देखो एल आई सी का आया नोटिफिकेशन, वो भी बैंक महापैक में है, ये फाउंडेशन बैच है वो भी बैंक महापैक में, ये मेंस का बैच है SBI पीओ मेंस का, वो भी बैंक महापैक में है। तो always I use to say bank Mahapack लेके ये डिजिटल लाइब्रेरी अपने पास रख लिया करो, ठीक है। Signing off, thank you so much, bye bye, take care, study well, blessings, and please keep practising the things. अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं तो कुछ नहीं कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो एक बार सेशन को लाइक जरूर कर देना, दोस्तों में शेयर करने का दिल करे कर देना बाद में, ठीक है, बाय बाय।